Hello students, neetbiologyinbrain channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम। और आज हम बात करेंगे ह्यूमन फिजियोलॉजी के अपने पहले चैप्टर digestionandabsorption के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है लेक्चर नंबर 4 के अंदर, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट। आज हम ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हम serosa, muscularis, submucosa and mucosa के बारे में डिस्कस करेंगे। और दूसरा टॉपिक जो है हम यहाँ पर कवर करेंगे वो होगा villi and microvilli and crypts of lieberkuhn के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। और हम कंप्लीट एनसीईआरटी की हर एक लाइन को यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना lecture transverse section of gut के साथ में। अब हम आज का अपना लेक्चर शुरू करते हैं। हम बात करने जा रहे हैं स्टार्टिंग में ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट के बारे में। गट क्या है? बेसिकली जो हमने एलिमेंट्री कैनाल के बारे में आपसे जो बात की थी, जो एलिमेंट्री कैनाल हमने आपको बताया था, माउथ से लेकर के माउथ से लेकर के जो लार्ज इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन उनमें रेक्टम तक का जो पोर्शन है, माउथ, उसके बाद इसोफेगस, इसोफेगस के बाद stomach, stomach के बाद small intestine and large intestine, इसे क्या बोलते हैं हम? एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो ये देखने को मिल रही है ये इसोफेगस है। इसोफेगस के बाद हमारा ऐसे यहाँ पर stomach शुरू हो जाता है, stomach के बाद यहाँ पर इंटेस्टाइन हमारी शुरू हो जाती है। तो इस कंप्लीट इसे हम क्या बोलते हैं? एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। अब हमें यहाँ पर क्या डिस्कस करना है, हमें बताना है कि हमें इसका ट्रांसवर्स सेक्शन काट करके देखना है। बेसिकली हम बात कर रहे हैं, हमारे पास ये क्या है, इसोफेगस है। अगर हम इसे यहाँ से कट कर देते हैं, यहाँ से हम इसे कट कर देते हैं तो हमारे पास कैसा हिस्सा बचता है? ये हमने कट कर लिया, तो कट करने से हमें जो ये ट्रांसवर्स सेक्शन हमने काटा तो हमें ऐसा सर्कुलर स्ट्रक्चर दिखाई देगा। पूरी एलिमेंट्री कैनाल के अंदर से हम कहीं से भी कट कर सकते हैं, चाहे हम इसोफेगस से कट करें या stomach से कट करें, स्मॉल इंटेस्टाइन से कट करें या लार्ज इंटेस्टाइन से, चाहे यहाँ से कट करके देख ले या इसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन से भी हम काट करके ट्रांसवर्स सेक्शन देख सकते हैं। तो हम इसके अंदर क्या पाते हैं, जब हम ऐसे ट्रांसवर्स सेक्शन काट करके देखते हैं तो हमें एक सर्कुलर स्ट्रक्चर बेसिकली यहाँ पर कैसा बनेगा, जब हम इसको ऐसे काटेंगे तो सर्कुलर स्ट्रक्चर फॉर्म होगी।
इस सर्कुलर स्ट्रक्चर में हमें क्या देखने को मिलता है? इस सर्कुलर स्ट्रक्चर में हमें सबसे आउटर जो लेयर देखने को मिलती है, इस सर्कुलर स्ट्रक्चर के अंदर जो सबसे आउटर लेयर हमें देखने को मिलती है उसे हम serosa बोलते हैं। जो आउटर लेयर देखने को मिलती है उसे serosa बोलते हैं। उसके बाद हमें क्या देखने को मिलता है, जब हम इसके अंदर जाते हैं और इसके अंदर और क्या देखने को मिलता है हमें, इसके इनर हमें देखने को मिलती है muscularis. इसके अंदर क्या होता है, muscularis होता है। और muscularis के हमें दो लेयर देखने को मिलती है। muscularis के हमें दो लेयर देखने को मिलती है। जो अंदर वाली लेयर होती है, जो इनर लेयर होती है, अंदर वाली लेयर इसकी सर्कुलर होती है, और जो आउटर लेयर होती है, जो muscularis की आउटर लेयर होती है वो लॉन्गिट्यूडनल होती है। फिर इसके आगे हम अंदर और इसके बढ़ते हैं, वो जो हमें इसके अंदर जो लेयर देखने को मिलती है वो होती है sub mucosa. और सबसे बाद में जो हमें लेयर देखने को मिलती है वो होती है mucosa. Basically transverse section of gut के अंदर हमें कितनी लेयर्स देखने को मिलती है, हमें फोर लेयर्स देखने को मिलती है। मीन्स माउथ से लेकर के, ए, हमारे लार्ज इंटेस्टाइन तक हमें अगर उसका हम ट्रांसवर्स सेक्शन काट करके देखते हैं तो हमें फोर लेयर्स देखने को मिलती है। उन फोर लेयर्स के अंदर जो सबसे आउटर लेयर होती है वो serosa होती है, और सबसे इनर मोस्ट लेयर जो होती है, सबसे इनर मोस्ट जो लेयर होती है, सबसे इनर मोस्ट लेयर को हम बोलते हैं mucosa. और muscularis की दो होती है, inner, inner circular and outer longitudinal होती है। बेसिकली बस बट stomach के अंदर हमें एक डिफरेंस देखने को मिलता है। stomach के अंदर क्या होता है, वहां पर हमें oblique muscle भी देखने को मिलती है। मीन्स muscularis के अंदर हमें ऐसी तिरछी मसल्स, oblique मसल्स भी देखने को मिलती है। वो oblique मसल्स केवल हमें stomach के अंदर ही देखने को मिलती है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। हमने डिस्कस कर लिया है कि चार layer serosa, muscularis, submucosa and mucosa. अब देखते हैं एनसीईआरटी इसके बारे में क्या लिखती है। और एक बात और, जब हम एलिमेंट्री कैनाल के अंदर ट्रांसवर्स सेक्शन काट करके देख रहे हैं तो बेसिकली हम जो serosa की बात कर रहे हैं, जो serosa है ये आउटर मोस्ट लेयर है। अगर हम किसी पर्सन की जो एलिमेंट्री कैनाल है कोई इंटेस्टाइन निकाल करके देखते हैं तो इंटेस्टाइन जब हम निकालते हैं, जिस, जिस पोर्शन को हम टच करते हैं, जिस पोर्शन को इंटेस्टाइन के हम टच करते हैं उसे हम serosa बोलते हैं। और जब हम अपना फूड, जब हमारा फूड पेरिस्टालसिस मूवमेंट करता है, जब फूड पेरिस्टालसिस मूवमेंट करता है, बोलस फिर उसका चाइम की फॉर्म में जब वो मूव करता है तो बेसिकली वो mucosa वाले पोर्शन को टच करता है। उस समय पर mucosa वाले पोर्शन को टच करता है, और जब हम बेसिकली उसे फिजिकली टच करते हैं तो वो serosa वाला पोर्शन होता है।
अब देखते हैं हमने जो ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट का बेसिक ओवरव्यू दिया है उसके बारे में एनसीईआरटी में क्या मेंशन है। ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट की अगर हम बात करें, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट जो वॉल ऑफ एलिमेंट्री कैनाल होती है, wall of alimentary canal, alimentary canal का क्या मतलब है? जो इसोफेगस से लेकर के स्टमक की तक की जो स्ट्रक्चर है उसे क्या बोलते हैं हम? एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम? एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। हमने भी आपको बताया उसके अंदर हमें कितनी लेयर्स देखने को मिलती है, उसके अंदर हमें फोर लेयर्स देखने को मिलती है। जिस फोर लेयर्स में कौन कौन सी लेयर्स होती है? Serosa, muscularis, submucosa and mucosa. क्या बोलते हैं हम इनको? Serosa, muscularis, submucosa and mucosa. जो serosa होती है, जो serosa होती है ये आउटर मोस्ट लेयर होती है। अभी हमने आपको बताया जब हम ऐसे ट्रांसवर्स सेक्शन काट करके हमने इसका देखा तो सबसे बाहर हमें कौन सी लेयर दिखी? वो थी serosa. वो कौन सी लेयर थी? serosa. और एक खास बात, जो serosa होती है वो किस चीज़ की बनी हुई होती है? serosa एक थिन मेसोथेलियम की बनी हुई होती है। serosa बनती है मेसोथेलियम से। बेसिकली मेसोथेलियम क्या होता है? मेसोथेलियम जो विसरल ऑर्गन्स होते हैं हमारे, उनकी एपिथेलियम को हम मेसोथेलियम बोलते हैं। इसके साथ साथ में हमें कुछ कनेक्टिव टिश्यू भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ये बेसिक ओवरव्यू था, चार layer, serosa, muscularis, submucosa and mucosa. Serosa outer most layer किसकी बनी होती है? ये बनी होती है मेसोथेलियम की। मेसोथेलियम क्या होता है? ये एपिथेलियम होती है विसरल ऑर्गन की, और इसके साथ साथ में हमें यहाँ पर कुछ कनेक्टिव टिश्यू भी देखने को मिलते हैं। अब बढ़ते हैं हम आगे। अब जो है चार लेयर्स हमें देखने को मिलती है ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट के अंदर, serosa, muscularis, submucosa and mucosa. इसको थोड़े और डिटेल से हम समझते हैं, अच्छे से इस डायग्राम की हेल्प से इसको समझते हैं। जो आउटर मोस्ट लेयर होती है serosa, ये क्या होती है? serosa होती है। और इसके अंदर क्या होता है? muscularis हमें देखने को मिलता है। इनर सर्कुलर, इनर क्या है ये? सर्कुलर है, और आउटर वाला क्या है? लॉन्गिट्यूडनल है। ये जो प्लेक्सिस होते हैं, मेसेंट्रिक प्लेक्सिस होते हैं, इन्हें पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर मेंशन नहीं है। और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट ये डायग्राम हमने किस लिए लिया है, बेसिकली सब mucosa को समझाने के लिए ही लिया है। सब mucosa एक इम्पोर्टेंट पोर्शन है, जो सब mucosa होती है इसके अंदर हमें glands, blood vessels and lymphatic tissue हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं? सब mucosa के अंदर हमें ग्लैंड्स देखने को मिलती है, ब्लड वेसल्स देखने को मिलते हैं और लिम्फेटिक टिश्यू यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। और जो मस्कुलर इसके सब mucosa के अंदर जो हमें ग्लैंड्स देखने को मिलती है, सब mucosa के अंदर हमें ग्लैंड्स कहाँ देखने को मिलती है? वो देखने को मिलती है ड्यूडेनम में। सब mucosa के अंदर हमें ग्लैंड्स देखने को मिलती है ड्यूडेनम में, और यहाँ पर ब्लड वेसल्स के साथ साथ हमें नर्व्स भी देखने को मिलती है। और क्या देखने को मिलती है हमें यहाँ पर? नर्व्स भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। और क्या होता है इसके अंदर कौन से टिश्यू देखने को मिलते हैं? इसके अंदर हमें लूज कनेक्टिव टिश्यू भी देखने को मिलते हैं। इसके अंदर हमें कैसे टिश्यू देखने को मिलते हैं? लूज कनेक्टिव टिश्यू हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। लूज कनेक्टिव टिश्यू भी हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और जो mucosa होती है, ये mucosa इनर मोस्ट जो होती है mucosa, इसके अंदर हमें इनफोल्डिंग्स देखने को मिलते हैं। बेसिकली इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, अभी हम केवल इतना ही समझते हैं। अब इसकी एनसीईआरटी पोर्शन को हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। हमने बताया था अभी आपको stomach के अंदर हमें कुछ डिफरेंस देखने को मिलता है। stomach के अंदर हमें एक एक्स्ट्रा लेयर देखने को मिलती है, जबकि वो और के अंदर हमें देखने को नहीं मिलती है, केवल हमें वो stomach के अंदर ही देखने को मिलती है। सबसे आउटर मोस्ट लेयर serosa, ये सब में होती है, कोई सा भी ऑर्गन हो, मीन्स अगर हम बात करें ईसोफेगस के अंदर, ईसोफेगस के अंदर, इसके बाद stomach के अंदर, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एंड लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, सब के अंदर हमें serosa देखने को मिलती है। जबकि उसके बाद क्या होता है, जो muscularis होती है, muscularis लॉन्गिट्यूडनल होती है, इनर होती है सर्कुलर, ये आउटर कौन सी होती है? आउटर होती है लॉन्गिट्यूडनल एंड इनर होती है ये सर्कुलर। आप यहाँ पर देख सकते हैं कैसा है, लॉन्गिट्यूडनल देखने को मिल रही है आउटर, और इनर कैसी है, इनर है हमारे पास सर्कुलर लेयर्स। बट stomach के अंदर हमें क्या अलग चीज देखने को मिलती है, stomach के अंदर हमें यहाँ पर oblique muscle layers देखने को मिलती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Oblique muscle layers हमें कहाँ देखने को मिलती है, जो ये oblique मसल्स लेयर हमें देखने को मिल रही है, ये कहाँ होती है, stomach के अंदर होती है। अब बात करते हैं सब mucosa, mucosa इसका भी ऐसा ही होता है, बट यहाँ पर जो मेन चीज़ थी oblique muscle layer कहाँ होती है? Oblique muscle layer stomach के अंदर हमें देखने को मिलती है। एनसीईआरटी के अंदर इसके बारे में क्या गिवन है? ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट के बारे में जो muscularis होती है, serosa के बारे में बात कर चुके हैं हम। जो muscularis होती है किसकी बनी होती है ये? फॉर्म बाय स्मूथ मसल्स। जो muscularis होती है स्मूथ मसल से फॉर्म होती है। और कैसे अरेंज्ड होती है हमने भी आपको बताया, डायग्राम की हेल्प से भी समझाया आपको। अरेंज्ड होती है, इनर होती है circular, means inner circular and outer longitudinal layer हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। Inner circular and outer longitudinal layer हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। और एक oblique muscle layers भी प्रेजेंट हो सकती है कुछ रीजन्स के अंदर। हमने अभी आपको डायग्राम की हेल्प से समझाया ये oblique muscle layer कहाँ देखने को मिलती है। ये oblique muscle layer देखने को मिलती है stomach के अंदर। Oblique muscle layer देखने को मिलती है stomach के अंदर। The submucosal layer is form of, अब हम बात कर रहे हैं सब mucosa के बारे में। जो सब म्यूकोसल लेयर होती है वो लूज कनेक्टिव टिश्यू की बनी हुई होती है। किसकी बनती है? लूज कनेक्टिव टिश्यू की बनती है। और इसके अंदर हमने आपको डायग्राम की हेल्प से भी समझाया था क्या होता है, नर्व्स होते हैं, ब्लड्स होते हैं, लिम्फ वेसल्स होते हैं। और इसके अलग क्या होता है, और ग्लैंड्स भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। ग्लैंड्स कहाँ होती है? वो ड्यूडेनम के अंदर हमें देखने को मिल सकती है। अब ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट के अंदर ही हम बात कर रहे हैं। हमने अभी आपको बताया ग्लैंड्स कहाँ पर देखने को मिल सकती है। Glands are also present in sub mucosa, but sub mucosa के अंदर जो ग्लैंड्स हमें देखने को मिलती है कहाँ मिलती है? ड्यूडेनम के अंदर। ड्यूडेनम क्या है? स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पोर्शन क्या कहलाता है? ड्यूडेनम कहलाता है। ड्यूडेनम कैसा शेप का होता है? ड्यूडेनम सी शेप की स्ट्रक्चर होती है। अगर हम stomach की बात करें तो stomach जे शेप स्ट्रक्चर होती है। And the inner most layers, जो इनर मोस्ट लेयर होती है, and the inner most layer lining of lumen of alimentary canal is mucosa. सबसे अंदर वाली जो लेयर होती है उसे क्या बोलते हैं हम? Mucosa बोलते हैं। इस mucosa के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है? हमने आपको बताया था चार लेयर होती है। सबसे बाहर mucosa, सबसे बाहर सॉरी serosa, सबसे बाहर होती है serosa. Serosa के बाद क्या आता है? Serosa के बाद यह आती है muscularis, muscularis. Muscularis के बाद कौन सी लेयर आती है? Muscularis के बाद आती है सब mucosa. और इसके अंदर वाली जो लेयर होती है, इसके अंदर वाली जो लेयर होती है, इसके अंदर वाली जो लेयर होती है, इसे बोलते हैं हम mucosa. इस तरीके से चार लेयर होती है, sub mucosa, serosa, mucosa, sub mucosa and mucosa. जो mucosa होती है इसके अंदर जो इनर मोस्ट होती है mucosa, इसके अंदर हमें इरेगुलर फोल्ड्स देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं? इरेगुलर फोल्ड्स देखने को मिलते हैं। कहाँ पर? stomach के अंदर। stomach के अंदर इस serosa, इस mucosa के अंदर इरेगुलर फोल्ड्स देखने को मिलते हैं, जिन्हें हम rugae कहते हैं। क्या बोलते हैं उनको हम? इरेगुलर फोल्ड्स को हम rugae बोलते हैं। और इस इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है? mucosa की अगर हम बात कर रहे हैं, stomach के अंदर हमें क्या देखने को मिलते हैं? इरेगुलर फोल्ड्स देखने को मिलते हैं, जिन्हें हम rugae बोलते हैं। और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर हमें स्मॉल इनफोल्डिंग्स देखने को मिलती है, स्मॉल फिंगर लाइक इनफोल्डिंग्स देखने को मिलती है, जिन्हें हम villi बोलते हैं। And small finger like foldings क्या बोलते हैं उनको हम? villi बोलते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। अब हम आगे बात करते हैं, इसको हम डायग्राम की हेल्प से भी समझ लेते हैं, rugae क्या होते हैं, villi क्या होते हैं, इसको हम एक डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। इस डायग्राम की मदद से आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कि villi क्या होता है या microvilli क्या होता है। इसके बाद आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। हमने क्या किया, हम किसी ह्यूमन बीइंग से कोई, इसके अंदर हमने स्मॉल इंटेस्टाइन को लिया, हमने स्मॉल इंटेस्टाइन को काट करके अलग कर लिया। तो हमने क्या पाया, हमें इसके अंदर क्या देखने को मिलेगी? सबसे बाहर हमें क्या देखने को मिलेगी? सबसे बाहर हमें देखने को मिलेगी serosa. उसके बाद क्या मिलेगी? serosa के बाद क्या देखने को मिलेगी? Muscularis. Muscularis के बाद क्या देखने को मिलेगी? Sub mucosa. और सबसे अंदर हमें क्या देखने को मिलेगी? Mucosa देखने को मिलेगी। Means serosa, muscularis, sub mucosa और mucosa. अब क्या होता है, जो mucosa वाला पोर्शन होता है, जो mucosa वाला पोर्शन होता है उसके अंदर हमें क्या देखने को मिलते हैं? उसके अंदर हमें villi देखने को मिलते हैं। उसके अंदर क्या होते हैं? हमें villi देखने को मिलते हैं। हमने भी आपको बताया था mucosa के अंदर क्या होते हैं, इनफोल्डिंग्स देखने को मिलते हैं। कहाँ पर? इंटेस्टाइन के अंदर। इंटेस्टाइन के अंदर तो क्या देखने को मिलते हैं हमें? villi देखने को मिलते हैं। और stomach के अंदर क्या देखने को मिलते हैं?
stomach के अंदर क्या देखने को मिलते हैं? Rugae. Stomach के अंदर क्या देखने को मिलते हैं? Rugae देखने को मिलते हैं। मीन्स mucosa के अंदर जो ये स्ट्रक्चर हमें देखने को मिल रही है, जिसे जूम करके यहाँ पर दिखाया गया है, ये क्या है? villi है। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा, ये villi है। अब क्या होता है, जो सेल्स की इनकी लाइनिंग्स होती है, villi की जो ये लाइनिंग्स होती है, सेल्स की जो इनकी लाइनिंग्स होती है, इन्हें क्या बोलते हैं हम? इन्हें बोलते हैं microvilli. इन्हें क्या बोलते हैं हम? Microvilli. जब इस सेलुलर लेवल पर हम villi को जा करके देखते हैं तो हमें microvilli देखने को मिलते हैं। मीन्स जब हम villi को सेलुलर लेवल पर जाकर देखते हैं तो हमें microvilli देखने को मिलते हैं। इन microvilli का क्या यूज होता है? ये microvilli brush border appearance देते हैं। ये microvilli क्या करते हैं? ये brush border appearance, appearance देते हैं। और क्या होता है इसके अंदर, हमें villi के अंदर क्या क्या देखने को मिलता है? यहाँ पर हमें लिम्फ वेसल्स देखने को मिलती है। इसके अंदर क्या होता है? लिम्फ वेसल्स देखने को मिलती है। और क्या होता है इसके अंदर? नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज देखने को मिलती है हमें। ये क्या है? Network of capillaries. अगली स्लाइड में इसके बारे में आपको क्लियर हो जाएगा, लिम्फ क्या होता है, नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज क्या होते हैं और एक crypts of lieberkuhn क्या होता है, वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। एनसीईआरटी के अंदर ये डायग्राम दिया गया है। एनसीईआरटी के अंदर ये क्या, किस चीज़ का ये डायग्राम है? सब जब mucosa के अंदर, किसके अंदर? Mucosa के अंदर हमें क्या देखने को मिलते हैं? Villi देखने को मिलते हैं। Mucosa के अंदर हमें villi देखने को मिलते हैं। और ये villi कहाँ होते हैं? इंटेस्टाइन के अंदर होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या होते हैं? Villi हमें देखने को मिलते हैं। ये वो वाला डायग्राम दिया गया है। लास्ट स्लाइड में आपको जो दिखाया था villi कहाँ देखने को मिल रही थी, वो mucosa के पास में जो देखने को मिल रही थी, उन villi को यहाँ पर दिखाया गया है। ये क्या है? ये villi देखने को मिल रही है। ये क्या है? Villi है, ये ये villi है। इन villi के बीच में कभी-कभी क्या होता है, हमें क्रिप्ट्स देखने को मिलते हैं। मीन्स जो ये villi होती है ये अंदर की तरफ धसी हुई होती है। ये villi क्या होती है? अंदर की ओर देखने को मिलती है, धसी हुई होती है अंदर की ओर। जब ये अंदर की ओर villi धसी हुई होती है, मीन्स यहाँ पर हमें क्रिप्ट्स देखने को मिलते हैं, तो इसे क्या बोलते हैं हम? इसे बोलते हैं हम crypts of lieberkuhn.
मीन्स क्या होता है, जो villi होती है वो अंदर की ओर धसी हुई होती है, इससे बोलते हैं हम crypts of lieberkuhn. और क्या होता है इसके अंदर, villi के अंदर हमें लिम्फेटिक वेसल्स देखने को मिलती है। जो ये, ये क्या देखने को मिल रही है, villi के अंदर हमें क्या देखने को मिल रही है, पर्पल कलर वाली, ये है लिम्फेटिक वेसल्स। हमें villi के अंदर लिम्फेटिक वेसल्स देखने को मिलती है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, लार्ज लिम्फेटिक वेसल्स का हम नाम देते हैं लैक्टियल। इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलती है, लैक्टियल देखने को मिलते हैं। villi तो आपको पता ही है, mucosa के अंदर villi देखने को मिल रही है। और लैक्टियल क्या है, ये lymphatic vessels, large lymphatic vessels को हम क्या बोलते हैं, हमने अपनी तरफ से एक नाम रख दिया है, लार्ज लिम्फेटिक वेसल्स को लैक्टियल बोलते हैं। और ये आपको कैपिलरी देखने को मिल रही है, और रेड कलर वाली क्या है, आर्टरी है, और ये ब्लू कलर वाली क्या है, वीन्स है। एनसीईआरटी का ये डायग्राम भी आपको अब क्लियर हो गया होगा। अब हम एनसीईआरटी में इसके इसके बारे में क्या लिखा है उसके बारे में बात करते हैं। अब बात करते हैं एनसीईआरटी के पोर्शन के बारे में हम। ये क्या है, यहाँ पर एक लाइन मिसिंग है, वो है सेल्स लाइनिंग, शायद इसी ही लाइनिंग थी, सेल्स लाइनिंग ऑफ villi. जो क्या होती है, सेल्स की लाइनिंग होती है villi की, वो क्या होता है, जब उसे हम माइक्रोस्कोप से देखते हैं, सेलुलर लेवल पर जाकर देखते हैं, तो उनके प्रोजेक्शंस को क्या बोलते हैं हम, microvilli बोलते हैं। मीन्स जो villi होते हैं, villi क्या होते हैं, उसके जो प्रोजेक्शंस होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम, microvilli बोलते हैं। उसकी सेलुलर लाइनिंग्स को क्या बोलते हैं, microvilli बोलते हैं। ये microvilli क्या करती है, ये brush border appearance देती है। मीन्स ये सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। मीन्स villi का क्या है, ये villi है ऐसे, और इसके अंदर जो microvilli देखने को मिल रही है, बहुत छोटी छोटी सी microvilli हमें देखने को मिल रही है ऐसे सेलुलर लेवल पर। तो इससे क्या होता है, सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। सरफेस एरिया क्या होता है, बढ़ जाता है। These modifications increase the surface area enormously, in enormously. Means क्या होता है इससे, इन फोल्डिंग से क्या होता है, सरफेस एरिया बढ़ जाता है। Villi are supplied with the a network of capillaries, large lymph vessels and called lacteal. इसके बारे में हम बात कर चुके हैं कि जो villi को सप्लाई करते हैं कौन करते हैं, वो एक नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज होता है और लार्ज लिम्फ वेसल्स होते हैं जिसे क्या बोलते हैं हम, लैक्टियल बोलते हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो म्यूकोसल एपिथेलियम होती है, mucosa की एपिथेलियम को क्या बोलते हैं हम, mucosa एपिथेलियम के अंदर हम म्यूकोसल के बारे में ही बात कर रहे हैं।
इस म्यूकोसल एपिथेलियम के अंदर हमें गोबलेट सेल्स देखने को मिलते हैं। ये गोबलेट सेल्स क्या करते हैं, नीट में क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है। गोबलेट सेल्स क्या करती है, म्यूकस को सिक्रेट करती है। गोबलेट सेल्स क्या होती है, म्यूकस को सिक्रेट करती है और जो कि ल्यूब्रिकेशंस के अंदर महत्वपूर्ण होता है। ल्यूब्रिकेशन में क्या करता है, हेल्प करता है, इन ल्यूब्रिकेशन के अंदर ये हेल्प करता है। अब बात करते हैं हम इसकी आज की लास्ट स्लाइड के बारे में। Villi and crypts of lieberkuhn की लास्ट स्लाइड है। The mucosal epithelium has goblet cells which secrete mucus help in lubrication बात कर चुके हैं। हमने आपको बताया था mucosa has form glands in stomach. जो mucosa होती है इसके बारे में हमने बताया नहीं है वैसे तो। जो mucosa होती है, mucosa stomach के अंदर ग्लैंड फॉर्म करती है। स्टमक के अंदर क्या करती है ये, ग्लैंड फॉर्म करती है, जिसे क्या बोलते हैं हम, गैस्ट्रिक ग्लैंड बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम, गैस्ट्रिक ग्लैंड बोलते हैं। क्या करती है, स्टमक के अंदर mucosa क्या करती है, ग्लैंड फॉर्म करती है, जिसे हम गैस्ट्रिक ग्लैंड कहते हैं। और sub mucosa क्या करती है, ग्लैंड फॉर्म, sub mucosa duodenum के अंदर ग्लैंड फॉर्म करती है। sub mucosa कहाँ करती है, sub mucosa ग्लैंड कहाँ फॉर्म करती है, वो होती है ड्यूडेनम के अंदर। और mucosa कहाँ करती है, स्टमक के अंदर, जिसे क्या बोलते हैं हम, गैस्ट्रिक ग्लैंड बोलते हैं। और हमने अभी आपको बताया था जो villi होते हैं उनके बीच में क्या देखने को मिलते हैं, हम क्रिप्ट्स देखने को मिलते हैं। Crypts in between the basis of villi intestine के अंदर जो हमें देखने को मिलते हैं उसे क्या बोलते हैं हम, crypts of lieberkuhn बोलते हैं। क्या बोलते हैं, crypts of lieberkuhn हम उसको बोलते हैं। All the four layers show modification in different parts of the alimentary canal. और जो ये सभी लेयर्स होती है, कौन कौन सी, serosa, muscularis, sub mucosa, mucosa, अब तो आपके याद हो चुकी होगी। ये सभी लेयर्स क्या करती है, ये मॉडिफिकेशन शो करती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक था, हमने ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ गट और इसके अंदर जो villi crypts of lieberkuhn वाला पोर्शन है वो सब हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। अब अगले लेक्चर में हम आगे कंटिन्यू करेंगे, तो मेहनत करते रहिए। All the very best, thank you बच्चों, मिलते हैं अगले लेक्चर में।